तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, जो हमारा series B S P S C L के लिए स्पेशल क्लास computer का चल रहा है, तो दोस्तों इसका लेसन वन कंप्लीट हो चुका है और लेसन टू computer का विकास, इससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर के इम्पोर्टेंट रिसेंटली में जो पूछे हुए क्वेश्चन है उसका हम सोल्यूशन देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और वीडियो को लास्ट तक आप जरूर वॉच करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर क्वेश्चन इसमें पहला देख लेते हैं। देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन बोल रहा है, पहला electronics numerical integrated aid computer, पहला programmable general purpose electronics digital computer निम्नलिखित में से किस देश में विकसित किया गया था? ओके, तो दोस्तों यह जो है विकसित किया गया था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, है ना, यूएसवी में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ यूएसए में किया गया था डेवलप। कौन? पहला electronics numerical integrated and computer. Okay, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं दो दो हज़ार बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है एसएससी में। आ, प्रश्न दूसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा सुपर computer नहीं है? ओके, तो दोस्तों सुपर computer बताना है इनमें से कौन है। तो देखिए एका एक सुपर computer है, देन परम एक सुपर computer है, क्रे थ्री एक सुपर computer है, लेकिन पीडीए, पीडीए जो है सुपर computer नहीं है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, जो पीडीए है सुपर computer नहीं है। बाद बाकी आपका एका सुपर computer है, परम आठ हज़ार सुपर computer है, क्रे थ्री सुपर computer है। ठीक है, ये एनटीपीसी में आरआरबी 2021 में पूछा हुआ प्रश्न है। प्रश्न अगला है दोस्तों, प्राचीन गणितीय गणना के लिए इस्तेमाल साधन डॉट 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 कहा जाता है। तो दोस्तों जो प्राचीन गणना के लिए इस्तेमाल साधन उसे हम क्या कहते थे? अबेकस कहते थे। याद रखेंगे इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है दोस्तों, पारिकल कैलकुलेटर की उत्पत्ति डॉट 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 से हुई। तो कैलकुलेटर की उत्पत्ति किससे हुई? तो अबेकस से हुई। याद रखेंगे जो कैलकुलेटर की उत्पत्ति है उस वह अबेकस से हुई। ओके दोस्तों, प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा पहली पीढ़ी का computer है? यानी which of the following is the first generation computer? Star hundred, Atlas, abacus या सीएक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जो पहली पीढ़ी का पहली पीढ़ी का computer है वह सीएक है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों जो सीएक है, S E A C, सीएक का जो फुल फॉर्म होता है तो क्या होता है? स्टैंडर्ड ईस्टर्न ऑटोमेटिक computer होता है। ओके, तो पहली पीढ़ी का इस्तेमाल यह computer था जिसे यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने 1950 में बनाया था। याद रखेंगे 1950 में बनाया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, लेटेस्ट क्वेश्चन है, 2021 में पूछा हुआ प्रश्न है। अगला प्रश्न दोस्तों, चार्ल्स बेबेज द्वारा डिजाइन किया गया पहला डिजाइन किया गया पहला यांत्रिक computer किस नाम से जाना जाता है? ओके, चार ऑप्शन दिया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा। जो चार्ल्स बेबेज द्वारा डिजाइन किया गया पहला यांत्रिक computer जो है एनालिटिक इंजन नाम से जाना जाता है। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, computer का जनक किसे माना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत बार पूछा है दोस्तों, तो याद रखेंगे चार्ल्स बेबेज को computer का जनक माना जाता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, computer का जनक किसे माना जाता है? ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये याद रखेंगे चार्ल्स बेबेज जो कि computer का जनक माना जाता है, कई सारे exam में पूछ चुका है प्रश्न। अगला प्रश्न है, दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल computer का नाम क्या है? तो याद रखेंगे दोस्तों, दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक्स जो computer था उसका नाम एनियाक है। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, एनियाक को दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक्स computer के नाम से जाना जाता है। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पूछ लिया है एनियाक, यानी एनियाक जो इलेक्ट्रॉनिक्स computer है दुनिया का पहला, उसका फुल फॉर्म पूछा है। तो दोस्तों एनियाक का फुल फॉर्म होता है ई से electronics numerical integrator and computer. ठीक है, एनियाक का जो फुल फॉर्म होता है क्या होता है? ऑप्शन ए सही हो जाएगा, electronics numerical integrator and computer. याद रखेंगे, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, पहला इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल computer बनाया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2022 में पूछा हुआ है। तो याद रखेंगे जो पहला इलेक्ट्रॉनिक्स computer था वह यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया यूएसए में बनाया गया था। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है दोस्तों, 1642 में परिकलन यंत्र की शुरुआत डॉट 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 द्वारा की गई थी। तो इसमें एडम पास्कल किया गया था, रोमन कोल्हेलकर ने किया, जोसेफ मार्क ने किया या ब्लेज पास्कल ने किया। दोस्तों जो 1642 में परिकलन यंत्र जो कैलकुलेटिंग मशीन है इसका इंट्रोड्यूस किया था 1642 में, तो कौन किया था? ब्लेज पास्कल ने किया था। याद रखेंगे, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। 1642 से 1644 के बीच जो फ्रांसीसी गणितज्ञ थे फ्रांसीसी गणितज्ञ थे ब्लेज पास्कल द्वारा डिजाइन और निर्मित किया गया था। ओके, याद रखेंगे। प्रश्न अगला है दोस्तों, क्वेश्चन बोल रहा है प्रथम डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स computer के संबंध में ए बी सी का पूर्ण रूप क्या है? तो ए बी सी का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो दोस्तों ए बी सी का पूर्ण नाम ए से क्या हो जाएगा? ए से एंटोसोफ बेरी हो जाता है, ठीक है, computer याद रखेंगे। एंटोसोफ ए से हो जाएगा, बी से बेरी हो जाएगा और सी से computer हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी से हो जाएगा। ए बी सी का full form Ansoff Berry computer हो जाएगा। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल प्रोग्राम योग्य computer डिवाइस, ठीक है, जिसका उपयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन गुललेख को पढ़ने के लिए किया गया था, उसे डॉट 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 कहा जाता है। तो दोस्तों उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन पहला दिया है एनालॉग computer, दूसरा सुपर computer, तीसरा है डिफरेंस इंजन और चौथा है कोलोसिस। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। आ, जो गुणलेख को पढ़ने के लिए आ, किया गया था उस समय वो कोलोलोस, कोलोलोस उसका नाम था। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एप्पल computer के सह संस्थापक कौन है? ओके, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। जो एप्पल के सह संस्थापक है इनका नाम स्टीव जॉब्स है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जो एप्पल कंपनी के सह संस्थापक है उनका नाम स्टीव जॉब्स है। ठीक है, प्रश्न अगला है, तीसरी पीढ़ी के computer में किस तकनीक का उपयोग किया गया था? यह भी दोस्तों ये जो पीढ़ी से रिलेटेड है, पांचों पांच प्रकार की पीढ़ी है, पांचों प्रकार का आप याद रखेंगे। ठीक है, अब नीचे स्लाइड में सभी पीढ़ियों के बारे में हम एक एक करके आपको बता देंगे। ओके, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। देखिए तीसरी पीढ़ी का जो computer था, तो तीसरी पीढ़ी में आईसी का प्रयोग हो गया था, यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग हो गया था। दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का प्रयोग हुआ था और पहली पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का, वैक्यूम ट्यूब के जरिए हुआ था। और दोस्तों चौथी जो पीढ़ी थी वो माइक्रो प्रोसेसर वाली पीढ़ी थी। ठीक है, वी एल एस आई वाला था, वेरी लार्ज स्केल। और पांचवी पीढ़ी थी जो यू एल एस आई द्वारा, यानी आएंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
प्रश्न अगला है, देखिए 1950 computer 1950 computer की डॉट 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 पीढ़ी से संबंधित है। तो दोस्तों जो 1950 है, ओके, 1950 है, किस पीढ़ी से संबंधित है? तो फर्स्ट जनरेशन से है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। अगला है प्रश्न, वैक्यूम ट्यूब को computer की डॉट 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 पीढ़ी द्वारा इस्तेमाल किया गया था। तो फर्स्ट पीढ़ी द्वारा इस्तेमाल किया गया था। अगला प्रश्न है, computer की दूसरी पीढ़ी डॉट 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 पर आधारित थी। तो दोस्तों computer की दो दूसरी पीढ़ी थी वह किससे आधारित थी? एकीकृत परिपथ से, प्रथनको से, V L S I, V L S I से, चिप से, या आपका, या आपका क्या दिया है, निर्वात नलिकाएं से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रथनकों से आपका आधारित थी, प्रथनकों से। ठीक है दोस्तों, जो प्रथनको होता है इसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? ट्रांजिस्टर कहते हैं। ठीक है, याद रखेंगे। दूसरी पीढ़ी है तो इंग्लिश वाला देख लेंगे, ट्रांजिस्टर से रिलेटेड है। प्रश्न अगला है, computer की किस पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का प्रयोग हुआ? तो किस में हुआ? दूसरी पीढ़ी में हुआ। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, माइक्रोचिप, माइक्रोचिप बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सिलिकॉन का उपयोग किया जाता है माइक्रोचिप बनाने के लिए। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। प्रश्न अगला दोस्तों, किस computer जनरेशन में आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट को VLSI very large scale integration circuit में बदल गया था? तो दोस्तों यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जो फोर्थ जनरेशन था उसमें आईसी को VLSI very large scale integration circuit में बदल दिया गया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन चौथी पीढ़ी के प्रोग्रामिंग भाषा है? तो दोस्तों जो चौथी पीढ़ी के प्रोग्रामिंग भाषा है, याद रखेंगे, इसको हम एसक्यूएल बोला जाता है। ठीक है, याद रखेंगे, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एसक्यूएल बोला जाता है चौथी पीढ़ी, चौथी पीढ़ी के प्रोग्राम, प्रोग्रामिंग भाषा को। अगला प्रश्न है दोस्तों, माइक्रो प्रोसेसर की गति को डॉट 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 के रूप में जाना जाता है। तो माइक्रो प्रोसेसर के गति को किससे जाना जाता है? तो क्लॉक स्पीड से जाना जाता है, यानी घड़ी की दिशा से जाना जाता है। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
प्रश्न अगला है दोस्तों, निम्नलिखित विकल्पों को उनको डेटा संसाधन प्रोसेसिंग क्षमताओं के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो आरोही क्रम यानी बढ़ते क्रम, अवरोही होता तो घटते क्रम, यानी बढ़ते क्रम में सबसे छोटा जो आएगा उसके बाद बड़ा आएगा, देन बड़ा आएगा, देन बड़ा आएगा। तो कौन कौन है दोस्तों, इसको हम फिट कर लेते हैं। देखिए सबसे छोटा कौन है इसमें, तो इससे सबसे छोटा माइक्रो computer है। ओके, सबसे छोटा जो है माइक्रो computer होगा इसमें, देन उसके उससे बड़ा कौन होगा, मिनी computer होगा, देन उससे बड़ा देन उससे बड़ा मेन फ्रेम computer हो जाएगा। ओके, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी सबसे पहले छोटा आएगा micro computer, then mini computer, then main frame computer. तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रखेंगे। प्रश्न अगला है दोस्तों, वर्ष 2015 तक computer की डॉट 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 पीढ़ियों का उत्पादन हुआ था। तो दोस्तों वर्ष पंद्रह तक, 2015 तक कौन कौन से पीढ़ियों का उत्पादन हुआ था, याद रखेंगे पांच पीढ़ी तक अभी उत्पादन हुआ है, जो 1990 में पांचवी पीढ़ी आई थी जो अब तक चल रही है। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उन्नत तकनीकी जैसे कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता, क्वांटम कंप्यूटिंग आदि मुख्य रूप से डॉट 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 पीढ़ी से संबंधित के लिए थी। तो दोस्तों ये सब जो है पीढ़ी आपका पांचवी से संबंधित थी। ठीक है, उत्तम तकनीकी, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ये सब पांचवी पीढ़ी से संबंधित है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पांचवी पीढ़ी के computer उपयोग थे। तो पांचवी पीढ़ी के computer कृत्रिम बौद्धिक तकनीकी के द्वारा थे। ओके, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में computer के क्लास में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।